जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 5th semester geography paper second अर्थात भूगोल पेपर दो का चैप्टर थ्री देखेंगे, जिसमें हमें पढ़ना है सुदूर संवेदन उपग्रहों का प्लेटफार्म। इसको हम अच्छे से समझेंगे। इसके पहले के चैप्टर जिसने ना देखे हों वह चैनल पर विजिट करें, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। BA 5th semester geography paper second classes, जिसमें आपको सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे, साथ ही साथ सिलेबस भी आपको वहां पर उपलब्ध मिलेगा। अगर आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको मिल जाएगा हमारे सभी चैप्टर्स का नोट्स। तो चलिए शुरू करते हैं सुदूर संवेदन उपग्रहों का प्लेटफॉर्म आखिर होता क्या है। सुदूर संवेदन उपग्रहों के प्लेटफॉर्म और संवेदक। सुदूर संवेदन संसाधन उपग्रहों को भूतुल्यकालिक श्रेणी में रखा गया है। जो सुदूर संवेदन संसाधन उपग्रह है उसे किस श्रेणी में रखा गया है? भूतुल्यकालिक श्रेणी में रखा गया है। इनमें से Landsat, SPA two, I R S, Nova, C sat, C TIROS, H C M M आदि उपग्रह हैं। ये सभी उपग्रह जो है सुदूर संवेदन संसाधन के अंतर्गत आते हैं। सर्वप्रथम सोवियत संघ ने 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को स्पुतनिक एक को प्रक्षेपित किया था। कुछ समय बाद सोवियत संघ ने स्पुतनिक दो नामक अंतरिक्ष यान को भेजा, जिसमें परीक्षण हेतु लाइका नामक भी भेजा था और इसमें सकुशल लौटने के पश्चात यह सिद्ध हो गया कि मानव अंतरिक्ष में भी जीवित रह सकता है। जब इन्होंने अपना स्पुतनिक एक और स्पुतनिक दो वहाँ पर लो-, वहाँ की जानकारी लेने के लिए अंतरिक्ष में भेजा तो यह पता लगाया गया कि वहाँ पर भी जीवन संभव है। जियोस क्या है? यह एक भूस्तरिक उपग्रह है जिससे संयुक्त राज्य अमेरिका ने अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया था और इसकी प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं? इसका बैंड का कितने का है, मतलब बैंड इसके जीरो दशमलव पाँच पाँच से जीरो दशमलव सात माइक्रोमीटर, दूसरा है दस दशमलव पाँच से बारह दशमलव छः माइक्रोमीटर, विभेदक है एक किलोमीटर से आठ किलोमीटर दृश्य लैंड में और नौ किलोमीटर तापीय और रक्त बैंड में इसका विभेदक है। विभेदक क्या है इसके बारे में हम आगे देखेंगे। सीसेट अगला हमारा उपग्रह जो है इसको देखेंगे। यह एक प्रथम समुद्री उपग्रह है जिसे उन्नीस सौ में समुद्री अवलोकन के लिए आठ सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर प्रक्षेपित किया गया था। स्काई लैब क्या है? आकाशीय प्रयोगशाला है। हमने भू के लिए आपको जियोस बताया, आपको समुद्र के लिए उपग्रह हमारा कौन सा है? सीसेट है। और स्काई लैब जो है हमारी आकाशीय प्रयोगशाला है। स्काई लैब मानव मुक्त अंतरिक्ष प्रयोगशाला थी जिससे 435 किलोमीटर की ऊंचाई पर 1973 में स्थापित किया गया था। स्पॉट क्या है? फ्रांस में 1985 में स्पॉट को पृथ्वी से 822 किलोमीटर सिस्टम प्रोबलर ऊंचाई पर स्थापित किया गया था और इसका कक्ष ध्रुवीय गोलाकार था। लैंडसेट क्या है उसके बारे में जानेंगे। लैंडसेट उपग्रह को भू संसाधन तकनीकी उपग्रह कहते हैं। लैंडसेट जो उपग्रह है उसे क्या कहते हैं? भू संसाधन तकनीकी उपग्रह कहते हैं। और इसको यूएसए के नासा ने ध्रुवीय कक्षा में उत्तरी अमेरिका अनुसंधान केंद्र स्थापित किया था। इसका प्रक्षेपण 13 जुलाई 1972 को किया गया था। इस उपग्रह ने 6 जनवरी 1978 से कार्य करना बंद कर दिया था और यह तितली की आकृति का 3 मीटर लंबा तथा 1.5 मीटर अर्धव्यास का है। इस पर 4 मीटर लंबे सौर ऊर्जा चैनल लगा हुआ। यह एक सूर्य तुल्यकालिक उपग्रह है जो अपनी प्रत्येक कक्षीय मार्ग में गति करते हुए प्रतिदिन सुबह 11 बजे भूमध्य रेखा को पार करती है। कौन? लैंडसेट। हमने सभी अपने उपग्रहों के बारे में जाना, आकाशीय, समुद्री और भू संतुलन के लिए, मतलब भू आकृति के लिए संबंध में जो उपग्रह था हमने उसको जाना। अब हम बात करेंगे सुदूर संवेदन के प्लेटफार्म, जो कि हमारा मेन चैप्टर है। सुदूर संवेदन के प्लेटफार्म आखिर होता क्या है? प्लेटफार्म का अर्थ अंतरिक्ष में ऐसा स्थान या स्थिति जहां पर कैमरा या संवेदक लगा हुआ होता है और दो लक्ष्य या धरातल के किसी भाग के बारे में सूचना प्राप्त करता है। जैसे समझ लीजिए किसी भी चीज़ के बारे में हमें जाननी है, पृथ्वी के बारे में ही समझ लीजिए हमको जानना है, तो उस पर हमने एक उपग्रह लगा दिया या कोई भी वस्तु लगा दी जिसमें कैमरा लगा हुआ है, जिससे हमें पृथ्वी की जानकारी अच्छे से जान सके, तो वही एक प्रकार से प्लेटफार्म का कार्य करता है। वहाँ पर हमारे कैमरा लगे होंगे, सभी सिस्टम हमारे होंगे, वहाँ से हमें सूचनाएं मिलती रहेंगी और जिस भी ग्रह या उपग्रह के बारे में हम जानना चाहेंगे उस पर लगा देंगे और उसकी जानकारी प्राप्त होती रहेगी। सुदूर संवेदन में उपयोग किए जाने वाले प्लेटफार्मों के अंतर्गत जैसे कि गुब्बारा भी आता है, गुब्बारों में कैमरा लगा के भेजा जाता है, वायुयान आते हैं, हेलीकॉप्टर, अंतरिक्ष यान, रॉकेटों को रखा जाता है और इनका उपयोग विभिन्न प्रकार के उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। सुदूर संवेदन विभिन्न प्रकार के होते हैं, अलग-अलग जगहों पर लगे होते हैं। पृथ्वी के धरातल से ऊंचाई के आधार पर प्लेटफार्मों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला धरातल आधारित प्लेटफार्म या भू आधारित प्लेटफार्म, दूसरा वायुयान आधारित, तीसरा अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म होता है। कितने प्रकार के प्लेटफार्म होते हैं?
धरातल आधारित प्लेटफार्म, दूसरा है वायुयान आधारित प्लेटफार्म और तीसरा है अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म। तो चलिए एक एक प्लेटफार्म के बारे में, तीनों के बारे में हम अच्छे से जान लेते हैं। पहला कौन सा हमारा है? भू आधारित प्लेटफार्म। सुदूर संवेदन प्रणाली में धरातल पर आधारित प्लेटफार्म उपयोग मुख्यतः धरातलीय संसाधनों के अध्ययन के लिए किया जाता है। जो हमारा भू आधारित प्लेटफार्म होता है उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? धरातलीय संसाधनों के अध्ययन के लिए किया जाता है। आपको नाम से ही पता लग रहा होगा कि हमें भू के बारे में जाना है, अपनी धरती के बारे में जानना है, तो हम भू आधारित प्लेटफार्म का प्रयोग करेंगे। इस प्लेटफार्म में मनुष्य स्वयं घटना स्थल पर जाकर स्वयं सूचनाओं का सत्यापन करता है और निष्कर्ष पर पहुंचता है। जलवायु विज्ञान से संबंधित घटनाओं को धरातल पर अवलोकन किया जाता है, जिसके लिए अनेकों मौसम विज्ञान केंद्र स्थापित किए जाते हैं। रडार, डॉपलर, रेडियोमीटर, स्पेक्ट्रोमीटर इत्यादि कई धरातल आधारित रिमोट सेंसिंग अर्थात सुदूर संवेदन यंत्र है, जिसका उपयोग मौसम एवं जलवायु विज्ञान से संबंधित सूचनाओं को एकत्र करने के लिए किया जाता है। अगला हमारा कौन सा है? वायुमंडलीय आधारित प्लेटफार्म। वायुमंडलीय आधारित प्लेटफार्मों का प्रयोग मुख्यतः वायु फोटोचित्र को खींचने के लिए किया जाता है और इसका उद्देश्य फोटोचित्रों का विश्लेषण करना होता है। इनको प्राप्त करने के लिए वायुयानों, हेलीकॉप्टरों, गुब्बारों में स्कैनर क्रमवीक्षिका लगा होता है। जैसे कि कोई भी यंत्र हम वहाँ पर भेज दें, वायुयान से ही उसका फोटो चित्र खींच लिया जाता है और उससे क्या होता है, वहाँ की जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है एक प्रकार से। आगे देखेंगे, अगला हमारा है अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म। अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म सामान्यतः धरातल से 600 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थित किए जाते हैं। जो हमारे अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म होते हैं उन्हें धरातल से लगभग 600 किलोमीटर अर्थात बहुत ऊंचाई पर, अधिक ऊंचाई पर इसे स्थापित किया जाता है। इस प्रकार प्लेटफार्म पृथ्वी के चारों ओर भूमध्य रेखीय तथा ध्रुवीय कक्ष में स्वतंत्र रूप से घूमते हैं तथा एक निश्चित अंतराल पर संपूर्ण पृथ्वी या पृथ्वी के किसी भाग को तय करते हैं। भूभाग को तय करना उपग्रह के कक्षीय मार्ग पर निर्भर करता है। अंतरिक्ष आधारित प्लेटफार्म के कारण ही असीमित मात्रा में पृथ्वी के संबंध में आंकड़े प्राप्त करते हैं। यही कारण है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुदूर संवेदन लोकप्रिय रहा है, क्योंकि उससे बहुत सी जानकारी हमें अपने देश के बारे में मिल जाती है। समझ लीजिए, अगर हम अपनी पृथ्वी पर अलग-अलग चीज़ों के या प्लेटफार्म न लगाए होते तो आज बहुत पीछे होते, मतलब बहुत सी जानकारियाँ हमें न मिल पाती जो कि हमें प्लेटफार्मों के माध्यम से, सुदूर संवेदनों के माध्यम से मिली हुई है। तो ये था आपका चैप्टर जो हमने आपको बताया सुदूर संवेदन के प्लेटफार्म। आगे हमें विभेदक जानना है, सुदूर संवेदन के संवेदक और उसकी अवस्थिति के बारे में जानना है, जो कि चैप्टर आपका नेक्स्ट बहुत जल्दी आएगा। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिल सके। कमेंट करके कोई भी प्रश्न हो आपका पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको नोट्स मिलता है। नोट्स आपको इसलिए दिया जाता है कि अगर आप मान लीजिए पढ़ते हैं, एक बार वीडियो लेक्चर देखते हैं तो रिवीजन बस मात्र कर लेंगे तो आपको यहीं पर वह चैप्टर याद हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप अपना नोट्स बनाना चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स, तो हमने जो नोट्स दिए हैं उसके माध्यम से आप उसको बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। धन्यवाद।